पांच जड़ी बूटियां जो creatinine level को कम करने में कारगर हैं। गोक्षरू, पुनर्नवा, हल्दी, वरुण, धनिया। नमस्कार दर्शकों, आज हम बात करेंगे पांच ऐसी जड़ी बूटियों की जो करती हैं creatinine level को कम। जी हाँ, पांच जड़ी बूटियां जो creatinine level को कम करने में कारगर हैं। ये पांच जड़ी बूटियां हमारे शरीर के लिए अमृत तुल्य हैं, अमृत समान हैं। भगवान का दिया हुआ वरदान किडनी पेशेंट के लिए और उसके आसपास ही सब उपलब्ध है। मैं डॉक्टर पुनीत karma ayurveda में एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं और पांच जड़ी बूटियां जो किडनी पेशेंट के लिए अमृत समान है उसमें से नंबर वन है गोक्षरू। जी हाँ, गोक्षरू। गोक्षरू में एक बहुत अच्छी प्रॉपर्टी होती है नेचुरल डायूरेटिक की। ये एक प्रकार की नेचुरल डायूरेटिक है। डायूरेटिक वर्ड हमने बहुत बार सुना है और बहुत बार इस बारे में चर्चा भी की है। डायूरेटिक वो होता है जो किडनी से प्रेशर बना के यूरिन का आउटपुट बढ़ाए। तो एक प्रकार का डायूरेटिक होता है जो एलोपैथी में दिया जाता है, डाइटोर या लेसिक्स, जो कि एक आर्टिफिशियल डायूरेटिक होता है। लेकिन जो ये डायूरेटिक गोक्षरू है ये एक प्रकार का नेचुरल डायूरेटिक है, यानी कि ये किडनी पे जोर नहीं डालता है यूरिन आउटपुट बढ़ाने के लिए और किडनी पे किसी भी प्रकार का दबाव नहीं पड़ता है इस डायूरेटिक की वजह से। साथ साथ गोक्षरू में एक और अच्छी प्रॉपर्टी है कि एक एंटी इन्फ्लेमेटरी की तरह काम करता है। इन्फ्लेमेशन बहुत बार हो जाती है बॉडी में, नेफ्रॉन्स में इन्फ्लेमेशन हो जाती है, तो उस सूजन को, उस इन्फ्लेमेशन को कम करने के लिए गोक्षरू जो है वो बहुत ज़्यादा लाभदायक है। साथ साथ यूरिक एसिड हमने बहुत बार देखा है कि यूरिक एसिड बढ़ जाता है किडनी के पेशेंट्स में। के एफ टी का टेस्ट कराते हैं, creatinine, urea, sodium, potassium, calcium, साथ साथ एक यूरिक एसिड को भी मापने की उसमें एक पैरामीटर होता है। तो यूरिक एसिड बहुत बार किडनी पेशेंट्स में बढ़ा हुआ होता है। Gokshuru is excellent to reduce the uric acid और गोक्षरू का प्रयोग जो है वो यूरिक एसिड के बड़े होने पर बहुत अच्छे से किया जा सकता है। ओवरऑल किडनी की हेल्थ, जैसा कि इलेक्ट्रोलाइट को बैलेंस करना, सारी सभी प्रकार के सोडियम, पोटेशियम, फास्फोरस, कैल्शियम, ये सारा काम किडनी का होता है। तो गोक्षरू एक ऐसी जड़ी बूटी है जो इन सभी इलेक्ट्रोलाइट्स को बैलेंस करने में बहुत ज़्यादा सहायक है और बहुत ज़्यादा लाभदायक है। ओवरऑल अगर हम बात करें तो ओवरऑल यूरिनरी ट्रैक्ट के जो टॉक्सिन्स हैं, टॉक्सिन्स में क्या क्या आता है, क्रेटिनाइन है, यूरिया है, ये सभी प्रकार के एक प्रकार के टॉक्सिन्स हैं। तो गोक्षरू इन सभी टॉक्सिन्स को बाहर निकालने में किडनी में बहुत ज़्यादा लाभदायक होता है और बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है।
दूसरी जड़ी बूटी जो है वो है पुनर्नवा। जैसा कि नाम से ही प्रतीत हो रहा है, नाम से ही पता चल रहा है, पुनर्नवा यानी कि दोबारा से नया जो कर दे, जो इस तरह की कैपेसिटी जड़ी बूटी रखती है उसका नाम है पुनर्नवा। शरीर को दोबारा से नए करने की क्षमता रखने वाली जड़ी बूटी का नाम है पुनर्नवा। शरीर के साथ साथ किडनी को भी नया जीवन देने के लिए सामर्थ्य रखने वाली जड़ी बूटी का नाम है पुनर्नवा। ये बहुत एक्सीलेंट डायूरेटिक है। डायूरेटिक गोक्षरू भी है और पुनर्नवा भी है। गोक्षरू भी डायूरेटिक का काम करता है, लेकिन उससे भी कई गुना ज्यादा अच्छा है पुनर्नवा जो डायूरेटिक का काम करता है। पुनर्नवा जो है ये ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट यानी कि जी एफ आर को बढ़ाने में बहुत ज़्यादा सहायक है और बहुत ज़्यादा लाभदायक है। एक मिनट में हमारी किडनी कितना फिल्टर कर रही है उसको कहा जाता है ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट यानी कि जी एफ आर। तो उस जी एफ आर की नॉर्मल वैल्यू होती है अट्ठानवे एम एल पर मिनट या अस्सी एम एल पर मिनट। जब किडनी कम काम कर रही होती है तो ये जी एफ आर धीरे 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 कम होता है और क्रिएटिनिन बढ़ता चला जाता है। उस जी एफ आर को बढ़ाने के लिए, किडनी की कार्यक्षमता को दोबारा जागृत करने के लिए, पुनर्जीवित करने के लिए पुनर्नवा जो है वो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। जी एफ आर बढ़ाने का काम करता है पुनर्नवा। और साथ में बॉडी में जो फ्लूइड इकट्ठे हो जाते हैं किडनी पेशेंट्स में, लंग्स में इकट्ठा हो जाना, प्लूरल इफ्यूजन हो जाना, पेट में इकट्ठा हो गया फ्लूइड तो असाइटिस हो गया, पैरों में इकट्ठा हो गया फ्लूइड तो पेडल ओडेमा हो गया, और आंखों के नीचे भी कई बार फ्लूइड इकट्ठा हो जाता है तो वहां पे भी पेरीऑर्बिटल ओडेमा हो जाता है। इन सभी प्रकार के फ्लूइड जो बॉडी में इकट्ठा हो जाते हैं उन फ्लूइड का बैलेंस आउट करने के लिए बहुत ज़्यादा कारगर है पुनर्नवा। पुनर्नवा यानी आपके शरीर को दोबारा से जीवित करने की क्षमता रखने के लिए। तीसरी जड़ी बूटी का नाम है जो किडनी के लिए अति लाभदायक है, वो है हल्दी। इसे संस्कृत में हरिद्रा भी कहा जाता है। हल्दी वही हल्दी जो हम घर में आम तौर पर रोज़मर्रा में डेली बेसिस पे सब्जी में यूज़ करते हैं या हम किसी और प्रकार से उसका इस्तेमाल करते हैं, ये वही हल्दी है। इसका एक प्रकार का नेफ्रो प्रोटेक्टिव एक्शन है, यानी कि किडनी जो है पूरी नेफ्रो किडनी, नेफ्रो मतलब किडनी से संबंधित, प्रोटेक्टिव मतलब बचाव करने वाला, नेफ्रो प्रोटेक्टिव एक्शन जो है वो हम हरिद्रा का बताया गया है, हल्दी का बताया गया है। एंटीऑक्सीडेंट का बहुत अच्छा काम करती है हल्दी हरिद्रा, यानी कि शरीर में ऑक्सीजन लेवल को बढ़ा के रखने के लिए, जिससे सेल्स जो है वो डाई आउट ना हो, उनका लाइफ स्पैन बढ़े, उसके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है हरिद्रा। फ्री रेडिकल शरीर में बन जाते हैं, यानी कि फ्री रेडिकल शरीर को नुकसान देने लगते हैं।
वो फ्री रेडिकल्स को हटाने में बहुत ज़्यादा कारगर होती है हरिद्रा हल्दी। हल्दी जो है हम बरसों से यूज़ यूज़ करते आ रहे हैं और शायद हम कई सैकड़ों सालों से हल्दी का उपयोग करते हुए आ रहे हैं और बहुत सारे शोध, बहुत सारे रिसर्चेस हल्दी के ऊपर हुए हैं और हल्दी जो है वो अति लाभदायक पाई गई है, एंटीबायोटिक का भी काम करने के लिए लाभदायक पाई गई है और बहुत एक अच्छी जड़ी बूटी आज की डेट में मानी गई है जो हम लंबे अरसे से प्रयोग करते आ रहे हैं। आज उस प्रयोग के ऊपर अमेरिका की भी मोहर लग चुकी है कि हल्दी जो है वो एक प्रकार का एंटीबायोटिक का भी काम करती है। चौथा जो जड़ी बूटी है जो किडनी पेशेंट के लिए वरदान है वो है वरुण। वरुण नाम की जड़ी बूटी। इसमें क्या होता है, इसमें लिथोट्रिपिक एक्शन भी होता है। किडनी के जी एफ आर को तो बढ़ाता ही है, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट को तो बढ़ाता ही है, साथ साथ किडनी में जो स्टोन्स बन जाते हैं, किडनी में जो कई बार सिस्ट होते हैं, उसमें भी ये लाभ दे सकता है, क्योंकि ये उसको तोड़ने की क्षमता रखता है, भेदन करने की क्षमता रखता है। अगर सिस्ट है या स्टोन है, स्टोन के अंदर लिथोट्रिपिक एक्शन करता है, उसको ब्रेक डाउन करके उसको यूरिन के रास्ते फ्लो करने के लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक होता है। प्रोस्टेट में वरुण जड़ी बूटी जो है उसका प्रोस्टेट में बहुत अच्छा रोल है। प्रोस्टेट अगर इनलार्ज हो जाता है, बहुत से बार देखा होगा प्रोस्टेट जो है एज के साथ साथ मेल्स में इनलार्ज हो जाता है और प्रोस्टेट का साइज बढ़ता चला जाता है। समय रहते अगर इसका इलाज ना किया जाए तो प्रोस्टेट कैंसर के रूप में भी ये परिवर्तित हो जाता है। उस बढ़े हुए प्रोस्टेट को नॉर्मल साइज करने के लिए वरुण का बहुत अच्छा रोल है और बहुत अच्छे से ये उसको धीरे धीरे करके नॉर्मल साइज में ला सकता है। मेटाबॉलिक करेक्शन यूरिनरी इलेक्ट्रोलाइट्स के लिए करने के लिए वरुण का बहुत अच्छा रोल माना गया है। साथ में सीरम लेवल यानी कि सीरम क्रेटिनिन, सीरम यूरिया और इलेक्ट्रोलाइट बैलेंसिंग के लिए वरुण का बहुत अच्छा रोल है। जैसे creatinine, urea, sodium, potassium, calcium, phosphorus, ये सारी चीज़ें किडनी बैलेंस कर रही है। इसमें से सीरम क्रेटिनिन और सीरम यूरिया, सीरम की जो लेवल पे जो चीज़ें हो रही हैं वो सारा वरुण बहुत अच्छे से हमें उसमें हेल्प कर सकता है उसको मेंटेन करने के लिए। साथ साथ जो बाकी इलेक्ट्रोलाइट्स हैं उन इलेक्ट्रोलाइट की बैलेंसिंग भी ये बहुत अच्छे से करने में कारगर है। पांचवी जड़ी बूटी का नाम है धनिया। धनिया जो है वो किडनी पेशेंट्स में कम मात्रा में इम्प्रूव किया जा सकता है, उपयोग किया जा सकता है कम मात्रा में। यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में जो है यू टी आई में धनिया का बहुत अच्छा रोल है। जलन होना, पेशाब कम आना, बहुत से कॉमन कंप्लेंट्स होती हैं, तो उस उन सब केसेस में आपने सुना भी होगा धनिया का पानी नॉर्मली पीते हैं जो किडनी पेशेंट नहीं है, उसके बहुत ज़्यादा उपयोग होते हैं। उसी प्रकार किडनी पेशेंट्स भी कम मात्रा में धनिया का प्रयोग कर सकते हैं। यू टी आई में, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में तो ये कारगर है ही है, साथ में फिल्ट्रेशन जो किडनी का है, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट को इम्प्रूव करने की क्षमता जो है वो धनिया रखता है।
धनिया का रेगुलर सेवन करने से किडनी पेशेंट में जो पानी का रिटेंशन हो रहा होता है, पानी का रिटेंशन होता है किडनी पेशेंट्स में, क्योंकि किडनी फिल्टर नहीं कर रही होती, तो जो भी पानी पी रहे हैं वो पैरों में, हाथों में, पेट में सब जगह इकट्ठा होता चला जाता है, तो वो धनिए से रिटेंशन लेवल जो है वो किडनी का कम होता चला जाता है। ये हमारे शरीर से टॉक्सिन्स को निकालने में बहुत ज़्यादा कारगर है। माइक्रोब्स, छोटे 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 जो इन्फेक्शन कॉजिंग पार्टिकल्स होते हैं, माइक्रोब्स होते हैं, और साथ में जो शरीर से टॉक्सिन्स निकालने के लिए धनिया बहुत ज़्यादा कारगर है। ये वही सारी जड़ी बूटियां हैं जो आप डेली रूटीन में इंक्लूड कर सकते हैं, आपकी किडनी को रिवाइटलाइज भी करेगी। लेकिन किस मात्रा में लेना है, कितनी मात्रा में लेना है, वो आवश्यक है, उसके लिए आप डॉक्टर से संपर्क कर सकते हैं। हमारे यहाँ पे किडनी से रिलेटेड ट्रीटमेंट काफ़ी लंबे समय से हम करते आ रहे हैं। बहुत से पेशेंट्स का जी एफ आर इम्प्रूव हुआ है, क्रेटिनाइन रिड्यूस हुआ है, और अन्य काफ़ी सारे पेशेंट्स हैं जिनको डायलिसिस और ट्रांसप्लांट की ज़रूरत नहीं पड़ी है। और ये पॉसिबल हुआ है सिर्फ आयुर्वेद के माध्यम से। और कर्मा आयुर्वेदा जो है वो कई बार रिपोर्ट्स के माध्यम से यह सिद्ध कर चुका है कि एक नहीं, सैकड़ों नहीं, हज़ारों की संख्या में पेशेंट्स को किडनी डायलिसिस से, ट्रांसप्लांट से निजात मिली है, मुक्ति मिली है। आपको भी आपके कोई भी प्रश्न हो तो आप हमारे डॉक्टर से निःशुल्क चिकित्सा ले सकते हैं, निःशुल्क परामर्श ले सकते हैं, और कुछ चिकित्सा जो आप घर बैठ के कर सकते हैं वो हमारे डॉक्टर्स आपको एडवाइस करेंगे, वो आप उसका कोई शुल्क नहीं है, आप हमारे डॉक्टर से समझ के होम रेमेडीज़ तुरंत अप्लाई कर सकते हैं। और उसके लिए आप नीचे दिए हुए नंबर पर कॉल करके बता सकते हैं कि हमें डॉक्टर से बात करके कुछ चीज़ें जो आप रोज़मर्रा में किडनी पेशेंट्स यूज़ कर पाएँ, आप सिर्फ वही यूज़ कीजिए, उससे भी आपको काफ़ी रिलीफ मिलेगा। धन्यवाद।